यहाँ खेत में फसल लहलहाए, सम्मान से किसान भी मुस्काए। यहाँ बिजली से हर घर जगमगाए, विकास की प्रवाह में मन हरसाए। शिक्षा है, रोजगार है, विकास की बयार है, सड़क है, अस्पताल है, चाहे खुशियों की बहार है। बिना संगीत के ही थिरके है पाँव, है स्वर्ग से सुंदर गांव गिरा, सुखी संपन्न है अपना गांव गिरा। है स्वर्ग से सुंदर गांव गिरा, सुखी संपन्न है अपना गांव गिरा।
किसान भाई बहनों जोहार। गांव गिराव कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि झारखंड में लगातार भूजल स्तर पिछले कई वर्षों से नीचे जाता जा रहा है। एक समय था आज से 20 साल पहले जबकि ये जल स्तर 150 फीट पर उपलब्ध था, लेकिन आज स्थिति यह हो गई है कि 1000 फीट नीचे जाने पर भी पानी नहीं मिल रहा है। इसका सीधा सा कारण यह है कि जिस प्रकार से प्रकृति का, पर्यावरण का और इस धरती का शोषण और दोहन हुआ है, उसी का दुष्परिणाम आज हम सभी देख रहे हैं, झेल रहे हैं। तो आज हम एक नई परियोजना पर चर्चा करने के लिए यहाँ बैठे हैं, जिसका नाम है भुंगरू जल परियोजना। इसके फाउंडर, निदेशक और एक सामाजिक कार्यकर्ता रतिन भद्रा जी हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं।
नमस्कार,
आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद दूरदर्शन का, आपके इस प्रोग्राम का। आपने ये महत्वपूर्ण प्रोग्राम में हमें बुलाया और किसानों के लिए कुछ बात करने के लिए आमंत्रित किया।
बिल्कुल। आ, भद्रा जी, आपने बिल्कुल सही कहा और हमारा प्रयास भी यही है, दूरदर्शन लगातार ये प्रयास कर रहा है कि झारखंड के जो किसान, जिनकी एक गंभीर समस्या है उनके खेतों की सिंचाई की, उस गंभीर समस्या का निवारण करना, निदान करना ही एकमात्र हम लोग का उद्देश्य है। इसी कारण से आप जैसे लोगों को हम ये मौका देते हैं, बुलाते हैं, जानकारी लेते हैं कि हमारे किसानों की जो खेतों में सिंचाई की समस्या है उसका समाधान कैसे किया जाए। तो भुंगरू परियोजना आप चला रहे हैं, तो आखिर ये भुंगरू, इसका नाम आपने क्यों रखा, इसके बारे में आप हमारे किसान भाई बहनों को बताएं।
Bhungru actually, Bhungru is an ancient name of God's name of Adivasis.
अच्छा अच्छा।
आदिवासियों के एंशिएंट भगवान का नाम भुंगरू है, शिव जी का एक नाम भुंगरू महादेव भी है।
अच्छा अच्छा।
तो जैसे भुंगरू महादेव, महादेव के जटाओं से जैसे माँ गंगा निकली है और जहाँ जहाँ भी वो गुजरी है वहाँ सुख समृद्धि, हैप्पीनेस, एवरीथिंग is there. उसी तरह से हमारे भुंगरू से भी मीठा पानी निकलता है, उससे सुख समृद्धि लोगों को मिलता है, इसलिए महादेव के नाम पर हमने ये भुंगरू भुंगरू रखा है।
अच्छा, बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं आप भद्रा जी, इसमें कहीं कोई शक नहीं, क्योंकि पानी जैसी गंभीर समस्या के निदान के लिए आप भुंगरू शब्द का जो इस्तेमाल किया है, जिससे कि खुशहाली हो, सब खुश हो, सबको पीने के लिए पानी मिले, इससे बढ़िया अच्छा काम और क्या हो सकता है। आ, इस भुंगरू जो परियोजना आपकी है, इसको करने का उद्देश्य क्या है, इसके बारे में आप हमारे किसान भाइयों को बताएँ।
बेसिकली क्या है कि जब हम लोगों ने, हम तो रहने वाले पलामू के हैं, तो कई बार हम लोगों ने पलामू में कई तरह का परेशानी हम लोगों ने देखा।
अच्छा अच्छा।
एक समय जब था कि पलामू में पानी की कोई कमी नहीं हुआ करती थी, किसानों को काफ़ी पानी हुआ करता था, या रांची वगैरह अगल बगल क्षेत्रों में भी काफ़ी पानी हुआ करता था। लेकिन जब हमने देखा कि पानी की कमी होने लगी और पानी की कमी इस तरह से होने लगी, लोग एक दूसरे पे मतलब हमला करने लगे,
पानी के लिए लड़ाई होने लगी, और लोग कहते भी हैं कि अगला विश्व युद्ध कहीं पानी के लिए ना हो जाए,
लड़ाई होने लगी। बिल्कुल, ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है कि अगर फोर्थ विश्व युद्ध होगा, अगर चौथा विश्व युद्ध होगा, वो पानी के लिए होगा।
ऐसा चर्चा चलता है। बिल्कुल।
बिल्कुल चलता है। आप विश्व युद्ध की बात क्या कर रहे हैं, आज आप अपना स्टेट, एक स्टेट दूसरे स्टेट से लड़ रहा है। आज हम वेस्ट बंगाल से लड़ रहे हैं, झारखंड वेस्ट बंगाल से, हरियाणा पंजाब से, तमिलनाडु से, सभी स्टेट एक दूसरे से पानी के लिए लड़ रहे हैं।
कर्नाटक तमिलनाडु से लड़ रहा। हाँ। जी जी।
तो ये स्थिति ऑलरेडी पैदा हो चुकी है।
जी जी।
तो इस स्थिति के बारे में जो हमने देख, सोचा और देखा कि हमारे किसानों को बहुत सारी परेशानी आ रही है, क्वालिटी प्रोडक्ट्स वो निकाल नहीं पा रहे हैं, कई लोग तो आत्महत्या करने पर उतारू हैं, जो किसान के आत्महत्या आप देखते हैं इतने लोगों पे, उस कारण के ऊपर भी हमने बहुत विचार विचार विमर्श किया। ये करने के बाद हमने देखा कि जो भी काम हो रही है यहाँ पे, जो भी लोग काम कर रहे हैं, जिस तरह का कोई रेन वाटर हार्वेस्टिंग, कोई तालाब, किसी तरह का निर्माण हो रही है, वो नाकाफ़ी है।
जी जी।
इसलिए scientific way of water conservation technique, innovative and scientific way of water conservation technique was more required.
hmm, Right।
That is the reason we came out with Bhungroo.
जब से हमने भुंगरू का नाम सुना है और मन में ये हमारी जिज्ञासा हो गई कि अपने झारखंड के किसान भाइयों को जो पानी की समस्या से जूझ रहे हैं, अभी आप देखिए मानसून का पंद्रह दिन चला गया और कहा जा सकता है कि 50 प्रतिशत ही वर्षा हुई। और जो हमारे किसान भाई इस वर्षा का इंतज़ार करते हैं, मानसून का इंतज़ार करते हैं कि कब मानसून आए, वर्षा शुरू हो, तो जो साल में एक बार खेती करते हैं धान की खेती, जो जिस पर उनका पूरा परिवार आश्रित होता है, वो अभी तक जो कहा जा सकता है कि चिंता की लकीरें उनके माथे पर देखी जा सकती है, परेशानी देखी जा सकती है। और जब जब झारखंड की राजधानी रांची में मूसलाधार पानी बरसा है, हमने तुरंत आसपास के गांव में फ़ोन किया है और पता चला कि वहाँ पर एक बूंद पानी नहीं है। ये सबसे दुर्भाग्य की बात है। तो ये चर्चा का और विषय बना है कि मोहल्ला मोहल्ला पानी बरस रहा है, जबकि इस समय खेत में पानी चाहिए। तो भद्रा जी, अब आप ये बताइए कि इतना अच्छा जो आपका परियोजना है भुंगरू परियोजना, आपका पहला शुरुआत ये कहाँ से हुआ?
सबसे पहला इसकी शुरुआत हमने राजा बागची जी जो हमारे पार्टनर भी हैं और वो वो भी फाउंडर हैं, he is a geologist from Sagar University, वहाँ से जियोलॉजिस्ट उन्होंने पढ़ाई लिखाई किया है।
Sagar university West Bengal?
नहीं, सागर यूनिवर्सिटी आपका एमपी में, ठीक है, हाँ, हरि सिंह गौर कॉलेज के वो प्रोडक्ट है।
एमपी में। अच्छा अच्छा, सागर एमपी में, राइट राइट करेक्ट।
तो उन्होंने ही ये प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट के बारे में मुझे बताया था, क्योंकि ये कई सालों से पानी पे शोध वो कर रहे थे।
हम्म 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 हम्म
हम लोग एक ही जगह के रहने वाले हैं, पलामू के, बचपन के मित्र भी हैं।
हम्म हम्म वाह,
तो उसने जब बताया तो मैं बोला यार पानी से, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ तो मुझे गुजबम आ रहे हैं, पानी के पानी से बड़ा चीज़ तो कुछ हो ही नहीं सकता है, क्योंकि अगर प्यासे को आप पानी पिलाओ, हमारे बड़े बुजुर्ग भी बोल के गए हैं, तो उससे पुण्य और उससे ज़्यादा आशीर्वाद आपको और किसी चीज़ में नहीं मिलता।
हाँ हाँ, सही बात है, सही बात है, पुण्य का काम है, एग्जैक्टली।
तो ये जब हमने सो, सोचा, जब हमको उसने ये बताया, हम लोग तब हमने ये सोचा कि क्यों ना हम लोग इस परियोजना पे काम करें। और सबसे पहला प्रोजेक्ट हमने आ, हमारे the then DC साहब मनोज कुमार जी, जो अब IT के डायरेक्टर हैं, उनके पास हमने ये परियोजना का सामने रखा था।
हम्म
उन्होंने प्रोग्रेसिव दिमाग के व्यक्ति हैं, बहुत ही विजनरी व्यक्ति है, तुरंत उन्होंने इस चीज़ों को पकड़ा, पकड़ के अपने तरीके से चीज़ों को रखा और एक इनोवेटिव झारखंड की तैयारी की गई, जो पहले से योजना थी लेकिन उसको और करबद्ध तरीके से सब व्यवस्थित किया गया, जिसमें अमित खरे साहब थे, हमारे अभी के प्रेसिडेंट अपना चीफ सेक्रेटरी साहब सुखदेव सिंह साहब थे, और सुखदेव सिंह साहब के कहने पर, मतलब उन्हीं के मतलब जोर पर और मनोज जी के इस पर पहला भुंगरू प्रोजेक्ट हमें गौशाला में मिला, आपके सुकुरहुट्टू के गौशाला में सबसे पहला प्रोजेक्ट।
no doubt, no doubt at all. जी जी। अच्छा, सुकुरहुट्टू के गौशाला में जो पहला भुंगरू लगा हुआ है आपका लगा हुआ है।
जी जी।
आ, भद्रा साहब, इस कार्यक्रम से हम बहुत ज़्यादा प्रेरित हुए और तोरपा में आपका हमने ये कार्यक्रम देखा, तो हम जानना चाहेंगे कि तुर्का में तोरपा में क्या स्थिति है इस समय आपकी, वहाँ के बारे में आप थोड़ा विस्तार से हमारे किसान भाई को।
जी जी जी। तोरपा में तो अब बिल्कुल मैं बताऊंगा, Torpa was an very tough challenge for us, क्योंकि जब हमने वहाँ गए तो तोरपा की सिचुएशन ये थी कि तोरपा के एक कई एक दूर कई एक मतलब क्या बोलते हैं, एक 500-600 मीटर दूर में एक आर्टिसन वेल भी था।
हाँ, हम्म हम्म।
झारखंड की टोपोग्राफी क्या है या इससे आपको समझ में आएगा, कई एक मतलब मीटर दूर में, मतलब 500, 600, 700 में एक आर्टिसन वेल था जिसमें से अपने आप पानी निकलता।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। वाह।
लेकिन ये 500 मीटर इधर जहाँ पे ये तोरपा का सिचुएशन है, बिल्कुल पानी नहीं थी, पानी की इतनी बड़ी समस्या थी।
तो वहाँ पानी नहीं है। गजब।
वहाँ पे 1000 महिलाएं, वहाँ पे वो Torpa rural development for women है, 1000 महिलाएं वहाँ पर सब कुछ करती है, अपना स्किल डेवलपमेंट करती है, तरह तरह का खेती करती है
हम्म हम्म। जी बिल्कुल, इसके बारे में हम जानना चाहते हैं, विस्तार से बताइए बिल्कुल।
जी।
हाँ।
तो ये जगह पर अमृत खेती, खेती भी आ, हो रही थी, अमृत कृषि, जो कि सिद्धार्थ जायसवाल जी कर, करवाते हैं, नहीं सिद्धार्थ जायसवाल जी करवाते जी, जो बिरसा एग्रीकल्चर में प्रोफेसर भी है, उन्हीं का इनोवेशन था ये अमृत कृषि।
त्रिपाठी साहब, जायसवाल, सिद्धार्थ जायसवाल जी। अच्छा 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 अच्छा।
तो वहाँ पर चूंकि हम लोगों ने ऑलरेडी सुकुरुट्टू में यह काम कर चुका था उनके साथ मिलकर, तो वहाँ पर जब हम लोग गए तो देखे पानी की भारी समस्या है।
हम्म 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 हम्म।
तो तोरपा परियोजना में हमने देखा कि वहीं अगल बगल में पानी नहीं है, जहाँ पानी वहाँ पानी का स्तर धीरे धीरे नीचे चला जा रहा है। तब हम लोगों ने सिस्टर से बातचीत किया, रोटरी से संपर्क किया और भी लोगों से संपर्क किया और हमने वो प्रोजेक्ट वहाँ पे किया। आज आप ताज्जुब करेंगे, जहाँ पे खेती के लिए परेशानी हो रही थी, पानी नहीं था, आज डेढ़ साल दो साल के बाद उन्होंने लिखित हमें दिया है, ना सिर्फ दस एकड़ जमीन में वो खेती कर रहे हैं, एक हजार महिलाओं की सब जरूरत पानी की पूरी हो रही है, प्लस उनके कुआं में पानी का लेवल, वाटर लेवल मेंटेन हो रहा है।
जी जी। पा, पानी नहीं था, क्या बात है।
तो ये एक बहुत बड़ा काम हम लोगों ने वहाँ पे आ, किया और बहुत सेटिस्फाइड हूँ मैं वहाँ से।
भद्रा जी, बहुत अच्छा और नेक काम कर रहे हैं आप झारखंड के किसानों के लिए, यहाँ के नागरिकों के लिए, खासकर ग्रामीण लोगों के लिए, जहाँ पर सचमुच पानी की बहुत किल्लत है। अच्छा, ये जो परियोजना है आपकी भुंगरू परियोजना, ये आप और झारखंड सरकार की ये कोलैबोरेशन है या सिर्फ ये आपकी योजना है ये?
ये योजना सिर्फ मेरी है, आ, मेरी मतलब हमारी है, हमारी और राजा बख्शी की, और हम लोग एक इनोवेटर्स हैं।
अच्छा, आप, आप हाँ हाँ।
तो झारखंड सरकार ने हमें इनोवेटिव झारखंड के तहत हमें रिकॉग्नाइज़ किया था, इसीलिए इनोवेशन के तहत हमने कई जगह पे काम दिया गया।
अच्छा अच्छा। वाह।
रांची रांची डिस्ट्रिक्ट ने भी हमने कई जगह काम किया, उसके अलावा हम लोगों ने रामगढ़ में काम किया। इसके अलावा कई एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट और टेंडर्स के माध्यम से हम लोग गोड्डा, दुमका, इन सब जगहों पे भी कई स्कूल्स में कई जगहों पे हम लोगों ने काम किया है, जहाँ पानी की किल्लत थी वहाँ किया है। इसके अलावा झारखंड सरकार ने हमें ये हेमंत बाबू के सरकार आने के समय बाद हमें बाकायदा स्टार्टअप झारखंड में सेलेक्ट किया गया।
जी। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
हजारों लोग उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, उसमें से हमने भी पार्टिसिपेट किया था और स्टार्टअप झारखंड में हेमंत बाबू की सरकार में हमें सेलेक्ट की गई और आज हम स्टार्टअप हैं। और आप लोग सबों की दुआओं से, सबों के आशीर्वाद से आ, सब स्टार्टअप्स ने मिल के मुझे नेशनल प्रेसिडेंट भी स्टार्टअप, इंडियन स्टार्टअप एसोसिएशन का नियुक्त किया है।
बहुत बढ़िया। जी जी।
तो मैं स्टार्टअप्स के लिए भी काम कर रहा हूँ, खुद भी एक स्टार्टअप हूँ।
भद्रा जी, आप जितना अच्छा काम कर रहे हैं, खासकर इस पानी के लिए जो हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को पीने के लिए चाहिए, और हमारे जो झारखंड के किसान हैं बरसात के मौसम में पानी के लिए तरस रहे हैं, तो निश्चित रूप से जो आप काम कर रहे हैं ये एक आशा जगी है कि आने वाले समय में धीरे धीरे आप हमारे झारखंड के जो 24 ज़िला हैं सभी ज़िला में ये काम करेंगे सरकार के साथ मिल कर के।
जी। बिल्कुल।
और जो हमारे किसान निराश हो जाते हैं, पानी के बिना खेती नहीं कर पाते हैं, वो खेती में अपना ध्यान लगाएंगे, खेती करेंगे, अपने परिवार के लिए धन उपार्जन करेंगे और परिवार का भरण पोषण करेंगे। आखिर ये भूंगरू क्या है ये?
घुंघरू, जैसा मैंने आपको बताया, घुंघरू एक बेहद ही यूनिक, इनोवेटिव और एक साइंटिफिक वाटर कंजर्वेशन टेक्निक है। ये water conservation and augmentation part है। घुंघरू बेसिकली क्या है मैं आपको बताऊं कि हम क्या करते हैं। आप हमें कोई भी एक बंजर जमीन दे दीजिए कि रतिन भाई एक जमीन है, आप जाके देख लीजिए।
हम्म हम्म
हम अपनी टीम के साथ, साइंटिस्ट और जियोलॉजिस्ट के साथ हम वहाँ जाते हैं।
हम्म हम्म।
उस जगह पे हम जाके देखते हैं कि उस एरिया का क्या कॉन्टोर कॉन्टोर मैपिंग क्या है, उसके क्या नेचुरल ग्रेडियंट है, उसमें वाटर मूवमेंट वहाँ पे क्या है, वाटर प्रेशर हेड क्या है।
माने जमीन के अंदर वाटर फ्लोइंग देखते हैं आप?
जमीन के ऊपर की बात कर रहा हूँ मैं अभी, अभी ऊपर की बात, इसको रेकी सर्वे हम लोग बोलते हैं, जिसको आम आदमी का लैंग्वेज में ऐसा वॉक थ्रू ऑडिट कहा जाता है इसको।
वाह, अच्छा ऊपर की बात कर रहे हैं। अच्छा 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 जी जी हाँ हाँ
हम वहाँ जाके ये फर्स्ट फेज ऑफ वर्क है walk through audit recce survey, जिसमें हम कंट्रोल मैपिंग देखते हैं, जन वहाँ का नेचुरल ग्रेडियंट देखते हैं, वहाँ का मट्टी का क्वालिटी देखते हैं, पानी का क्वालिटी देखते हैं, मूवमेंट ऑफ वाटर देखते हैं, ग्रे वाटर कहाँ से मूवमेंट कर रहा है, फ्रेश वाटर कहाँ से मूवमेंट कर रहा है। उसके अलावा हम ये देखते हैं कि वहाँ पे क्या वेजिटेशन है, लोकल एंथ्रोपोलॉजी क्या है वहाँ का, किस तरह के पेड़ पौधे हैं वहाँ पे, किस तरह के कीड़े मकोड़े हैं वहाँ पर, क्योंकि कीड़े मकोड़े भी मुझे ये बताते हैं कि मैं यहाँ पानी रख सकता हूँ कि नहीं, क्योंकि पानी आप सब जगह नहीं रख सकते अग्रवाल साहब, पानी आप कुछ एक जगह पे ही रख सकते हैं।
जी जी। जी। हम्म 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 जी जी जी।
आप क्या कहीं भी बोरिंग करते हैं झारखंड में आपको पानी मिल जाता है?
बिल्कुल नहीं,
तो क्या कहीं भी बोरिंग करके पानी डाल देंगे?
सवाल ही नहीं उठता है।
तो इसी कारण से इतने रेन वाटर हार्वेस्टिंग होने के बावजूद, रांची में 1100 मिलीमीटर बारिश होने के बावजूद आज ये स्थिति में हम हैं। Because unscientific way of water conservation and unscientific way of deforestation and urbanization has taken its toll.
Yes Bhadra साहब, यहाँ जो वाटर हार्वेस्टिंग हो रहा है और काफ़ी बड़े पैमाने पर हो रहा है, तो वाटर हार्वेस्टिंग और भोंगरू परियोजना में भोंगरू जल संरक्षण जो है, इस दोनों में क्या अंतर है?
जी, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि सबसे बड़ी बात क्या है कि scientific way of understanding and visibility, वो सबसे ज़रूरत है।
जी।
आज जो सरकार की तरफ से या किसी भी व्यक्ति, जो भी व्यक्ति बिल्डर हो चाहे जो भी लोग हो, जो आ, मापदंड तय किया गया है रेन वाटर हार्वेस्टिंग का, वो मापदंड क्या है कि सौ डेढ़ सौ फीट बोरिंग करो, छत का पानी ला के नीचे छोड़ दो।
अगर आप झारखंड की टोपोग्राफी को आप देखेंगे, जो कि अमूमन 70 परसेंट भारत की यही हालत है, हमारे पास सेमी कन्फाइंड एक्वाफर्स है। और झारखंड की टोपोग्राफी ये कहती है कि एक 50-100 फीट के बाद हमारे पास हार्ड रॉक है, इग्नियस रॉक है, ग्रेनाइट है हमारे पास। अब आप क्या कर रहे हैं, छत का पानी को लाके आप नीचे तो छोड़ दे रहे हैं सौ डेढ़ सौ फीट बोरिंग करके।
जी जी, बिल्कुल सही।
अब आप इस टेबल में पानी को छोड़ देंगे कहीं छेद के अंदर चल जाएगा।
नहीं जाएगा।
तो ये पानी क्या होता है, ये पानी सैलो ग्राउंड वाटर है, ये पानी अंदर ही अंदर बहता है। हम टिल्टेड हैं, पानी अंदर ही अंदर बहता है, पानी अपना स्रोत खोज लेता है, ये आपको पता होगा। तो वो अंदर अंदर बह के कोई भी नदी नाला पकड़ के समुद्र में चल जाता है, खत्म हो जाता है।
और और अपना रास्ता ढूंढ लेता है वो। जी जी जी।
इसी कारण ग्यारह बारह सौ तेरह सौ मिलीमीटर बारिश होने के बावजूद हम लोग ठीक से काम नहीं कर पा रहे, पानी को संचय नहीं कर पा रहे। और इतना बड़ा कांके डैम होने के बावजूद, इतना बड़ा कांके डैम होने के बावजूद आज कांके रोड की आज स्थिति आप जानते हैं।
जी।
Kanke road one of the most driest area of Jharkhand या रांची आप बोल सकते हैं।
ओके। जी जी।
चांदनी चौक में एक एक हजार फीट नीचे चला गया है। सुकरुट्टू जहां गौशाला है उसके बगल से एक तालाब गुजरती है, उस तालाब, तालाब के मतलब एक ये गुजरती है, क्या बोलते हैं, नदी गुजरती है, उसके बावजूद सुकरुट्टू में जितने पंप है सब फेल कर गए, सिर्फ एक भुंगरू काम कर रही है।
जी। हाँ हाँ।
तो ये जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग की ये जो सोच है, हमें ये बदलना होगा।
जी जी।
हमें ये जानना होगा कि साइंटिफिक तरीके से हम जब तक ये नहीं जानेंगे, जैसा मैंने आपको बताया कि कहीं भी बोरिंग करके आप पानी जब नहीं मिल सकता है तो कहीं भी बोरिंग करके आप पानी रख नहीं सकते हैं।
बिल्कुल सही कहा।
ये दो अंतर है।
पा, पानी रखेंगे तो चला जाएगा धरती के अंदर, चला सूख जाएगा, सूख जाएगा बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल, कहाँ जाएगा किसी को पता नहीं, किसी को पता नहीं।
जी बिल्कुल।
लेकिन भुंगरू में क्या है, हमें पता है हम कहाँ रखते हैं।
जी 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 जी।
हम भगवान, भगवान का बनाए वो, वो टंकी को खोज के निकालते हैं जिसको कि हमारे बाप दादाओं ने खत्म कर दिया है, उन जगहों को खोज के निकालते हैं और उन जगहों पे हम अपना टेक्नोलॉजी के माध्यम से पानी को रखते हैं और उसी पानी को आपको इस्तेमाल करने के लिए वापस करते हैं।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। बहुत अच्छे तरीके से उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते हैं, चाहे वो पीने के लिए करिए, चाहे खेती के लिए करिए, चाहे इंडस्ट्री के लिए करिए, चाहे किसी भी चीज़ के लिए करिए, उसको कर सकते हैं।
जी।
मैंने आपको फर्स्ट फेज ऑफ वर्क बताया था, आगे मैं आपका सेकेंड फेज ऑफ वर्क भी बताऊंगा और फाइनल भुंगरू कैसा बनता है वो भी बताऊंगा।
जी जी। जी जी। भद्रा साहब, आ, भारत के अन्य सभी जगहों पर वाटर हार्वेस्टिंग होता है। यदि झारखंड के परिप्रेक्ष्य में कहा जाए, यहाँ पर जो वाटर हार्वेस्टिंग हो रहा है उसके बावजूद भी पानी का जल स्तर नीचे चला जा रहा है, ऐसा क्यों?
चूंकि मैंने आपको जैसे बताया, ये हमारा जो जगह है इसको छोटनागपुर प्लेटो हम बोलते हैं, जिसको आप राजमहल ट्रैप्स भी बोल सकते हैं। इसकी लिथोलॉजी के बारे में आपको प-, उसको, आपको पता होना सबसे ज़रूरी है। यहाँ पर वैसा प-, आग्नेय चट्टान है, इग्नियस रॉक है, जिसमें पोरोसिटी नहीं होती है।
हम्म हम्म।
हमारे पास वेदर्ड रॉक नहीं है, यहाँ पर इग्नियस चट्टान है, ग्रेनाइट है। हमारे यहाँ ग्रेनाइट है, अ, आपका मराठवाड़ा साइड में बसाल्ट है, आंध्रा में ग्रेनाइट है, अमूमन भारत में यही सिचुएशन है।
हम्म हम्म।
प्लस क्या है कि जो सेमी कन्फाइंड एक्वाफर होने के कारण, जैसे आप सपोज कीजिए ये दूरदर्शन की बिल्डिंग है, इसकी जो आपकी आ, क्या बोलते बोरिंग है या बोरवेल है, ये कभी वहां से रिचार्ज होती थी जहां आप बैठे हुए हैं।
सही बात है।
आज ने आप आपने तो इसके ऊपर कंक्रीट की बिल्डिंग खड़ा कर दी, इसका मुंह आपने बंद कर दिया, तो जब मुंह बंद हो गया it becomes a closed aquifer, वो कन्फाइंड होता है।
हम्म हम्म। पूरे झारखंड में, बिल्कुल पूरे झारखंड में यदि अमूमन देखा जाए तो स्थिति यही कही जा सकती है।
बिल्कुल, इसीलिए मैंने इस्तेमाल किया शब्द को अनसाइंटिफिक वे ऑफ अर्बनाइजेशन। अब आर्किटेक्ट्स को क्या है, ना सिर्फ बिल्डिंग आर्किटेक्ट बनाने से पहले उसको जियोलॉजिकल फॉर्मेशन भी देखना जरूरी हो जाता है।
जी जी जी।
आज उनको झारखंड को अगर बचाना है तो आर्किटेक्ट्स की भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी इसमें है कि जियोलॉजिकल फॉर्मेशन जाने, और वो जब मुंह बंद हो जाता है तो वो मटका जो है तभी तक पानी देती है जब तक उसमें पानी है, उसके बाद वो खत्म हो जाती है।
हम्म हम्म। जा। जी जी।
फिर क्या करते हैं कि दूसरा जगह बोरिंग हम करते हैं। तो ये सिचुएशन झारखंड में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है हमारे पास। छोटनागपुर प्लेटू होने के कारण, राजमहल ट्रैप्स के कारण हमारी पानी जगह पे नहीं जा रही है और जगह पे पानी
जहाँ पर जाकर संचयन होना चाहिए, रुकना चाहिए, नहीं रुक पा रही है।
नहीं हो पा रही है।
जी।
आप निकाल रहे 600-700 फीट में महाराज, और आप डाल रहे हैं आप पचास सौ डेढ़ सौ फीट में, तो कहां से जाएगी?
जी जी। भद्रा साहब, बहुत महत्वपूर्ण और अच्छी जानकारी आपसे आज इसके बारे में मिल रही है और निश्चित रूप से आने वाले समय में आप जो कार्य कर रहे हैं पानी के लिए, हमारे झारखंड के 24 ज़िला में हमारे खासकर जो किसान भाई हैं ग्रामीण क्षेत्र के, इसका फ़ायदा उनको तो ज़रूर मिलेगा, ये हम उम्मीद पक्का करते हैं।
जी। बिल्कुल।
अच्छा, सरकार जो काम कर रही है चेक डैम इत्यादि का, उसका ज़मीन पर क्या असर पड़ता है?
हम्म। देखिए, मैं कोई काम को खराब नहीं बोलता हूँ, लेकिन हजारों हजार करोड़ के चेक डैम बने हैं सरकार के, उसका रिजल्ट आप देख लीजिए।
जी।
अगर रिजल्ट बहुत अच्छा रहता तो भूंगरू की जरूरत ही नहीं थी। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया साइंटिफिक वे ऑफ वर्किंग, यहाँ पे आप ऊपर तालाब बना दिए खाली खाली आप ऊपर डोभा बना दिए या इस तरह के चेक डैम सिर्फ बना दिए, सिर्फ उससे नहीं होगा।
हम्म हम्म। हम्म।
आपको लिथोलॉजी आपको लिथोलॉजी जानना पड़ेगा, पानी आप कहाँ रोक रहे हैं।
पानी को रोकना पड़ेगा।
आपके आप अगर अपने गांव जाए, पुराने आपके जहाँ के रहने वाले आप हैं, आपके बाप दादा के दादा ने जो चेक डैम बनाया था अपने समय में मट्टियों से और बाकी चीज़ों से, लकड़ियों से, उसमें पानी आज भी जिंदा है।
हम्म हम्म। रुका हुआ है।
लेकिन आज के बनाए हुए क्यों नहीं है? क्योंकि वो साइंटिफिक ये अवलोकन उसमें नहीं किया जा रहा है।
साइंटिफिक अवलोकन के लिए जब मैंने आपको पहले रेकी सर्वे बताया, सेकेंड फेज ऑफ वर्किंग जिसको हम लोग बोलते हैं, उसको बोलते हैं जियोफिजिकल स्टडी और सैटेलाइट मैपिंग।
हम्म हम्म।
इससे क्या होता है, हम लोग जो जगह आप हमको देते हैं उस जगह का एक हज़ार फीट अंदर तक का पूरा स्टाटा हम निकाल लेते हैं।
हम्म हम्म।
कहाँ कोयला है, कहाँ अबरख है, कहाँ सोना है, कहाँ क्या है, वो हमें सब पता चल जाता है। जब हमें वो पता चल जाता है, उसी में एक ऐसा जगह खोज के निकालते हैं जिसको कि हम हंगरी स्टाटा बोलते हैं। आम आदमी के लैंग्वेज में उसको बालूनुमा मिट्टी बोलते हैं। अब ये हो सकता है हमें एक दो सौ फीट में मिल जाए, एक पाँच सौ में मिल जाए, एक हज़ार में मिल जाए।
हम्म हम्म। जी जी।
झारखंड जैसे जगहों में एक या दो मैक्सिमम हमें मिलता है। अब जहां भी जो बेस्ट मिलता है उसी के हिसाब से हम ड्राइंग और डिजाइन तैयार करते हैं, तब जाके हम भुंगरू फॉर्मेशन करने का प्लानिंग करते हैं और उसमें अपना बोरिंग करके परफोरेटेड पाइप अंदर डालते हैं, साथ में हमारा जो इंजेक्शन और सक्शन मॉड्यूल जो इनोवेशन हमारा वो भी हम अंदर डालते हैं।
भद्रा साहब, क्या आप वर्तमान में जो हार्वेस्टिंग सरकार के द्वारा किया जा रहा है, इस कार्य से आप संतुष्ट हैं?
बिल्कुल नहीं हूँ, बिल्कुल नहीं हूँ। और सरकार को आ, सोचना होगा इसके ऊपर और भुंगरू जैसे परियोजनाओं को ज़्यादा से ज़्यादा करनी होगी। एक rain water harvesting is something else, Bhungroo is something else. Bhungroo community harvesting आप बोल सकते हैं, एक पानी की खेती आप बोल सकते हैं।
हाँ, आपने चर्चा किया पानी की खेती, बहुत अच्छी बात है।
जी
अभी तक हम लोग तेलहनी, दलहनी, रबी, खरीफ की फसलों की खेती कर रहे थे।
जी जी बिल्कुल
अभी एक ने आपने नया शब्द का इस्तेमाल किया, पानी की खेती। तो हम जानना चाहेंगे कि हमारे झारखंड के किसान भाई पानी की खेती कैसे करें।
बिल्कुल कर सकते हैं। भुंगरू परियोजना बना के आप सेल्फ हेल्प ग्रुप बना, बना दीजिए। कई एक योजनाएं हैं सरकार के, नाबार्ड की कई एक योजनाएं हैं। आप दस महिलाओं को, महिला किसानों को एकत्रित करके उनको आप एक भुंगरू बना के दे दीजिए। भुंगरू में वहाँ पानी संचय होता है, हम लोग पचास लाख लीटर से पाँच करोड़ लीटर तक संचय करते हैं। आज वो पानी अगर वो पच्चीस पैसा लीटर भी बेचता है और उसको अगर एक करोड़ लीटर मिलता है तो आप समझ लीजिए कितना पच्चीस लाख रुपए उसके घर में आता है। दस महिलाओं को साल में अगर पच्चीस लाख रुपया आता है तो समूह कितना समृद्ध हो जाएगी। कहा जाता है महिलाओं को आप शिक्षित कर दीजिए, उनको आप कमाई का स्रोत दे दीजिए तो पूरा घर शिक्षित और पूरा घर सिक्योर हो जाता है।
बिल्कुल सही कहा।
तो किसान, महिला किसान, जेंट्स किसान, सबको इसका बेनिफिट हो सकता है। तो जब आप उतना पानी जमीन के अंदर में रखते हैं तो उसको आप पानी की खेती कहते हैं। जब हम बारिश होती है और जो हम भुंगरू बनाते हैं, बारिश की पानी ढल के हमारे पास आती है और ढल के जब हमारे पास भुंगरू की पानी आ रही है, मतलब पानी आ रही है, बारिश की पानी आ रही है, उसको हम नेचुरल ग्रेविटेशनल फोर्स से अंदर हम ले जाते हैं और उस पानी को हम अपने इंजेक्शन मॉड्यूल के माध्यम से बबल्स में कन्वर्ट कर देते हैं।
हम्म।
उस बबल्स को जो हमने कहा आपको कि बालूनुमा मिट्टी हम खोज के निकालते हैं, हंगरी स्टाटा, उन बालूनुमा मिट्टी के कणों के अंदर में इंजेक्ट कर देते हैं।
जी।
ऐसा करते करते एक एकड़ जमीन जो है वो बिना सिंटेक्स का हमारा टंकी बन जाता है।
और एक बारिश के सीजन में हम इतना पानी इकट्ठा कर लेते हैं कि अगले छह महीने तक हम 20 एकड़ जमीन को पटावन का पानी दे सकते हैं।
बहुत अच्छी बात है। आपके हिसाब से इस कार्यक्रम के लिए सरकार को क्या करना चाहिए?
जितना जल्दी हो सके, जितना और जगहों पे हो सके इसको इम्प्लीमेंट इमीडिएटली करना चाहिए। और कई सारी योजनाएं सरकार के पास है, उसके माध्यम से काम करनी चाहिए। आपके पास डीएमएफटी फंड है, आपके पास इनोवेशन फंड है, आपके पास श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन फंड है, इसके अलावा एग्रीकल्चर के पास और भी कई सारे फंड्स है। जितनी जल्दी हो सके ये आप करिए और किसानों को आप बाकायदा इस खेती के बारे में भी बताइए, क्योंकि अगला फ्यूचर is water. आज अगर वो पानी बेचना चालू करेंगे, पानी संचित करना चालू करेंगे और उसको बेचना चालू करेंगे, तो जो पानी बेचने वाला किसान होगा वो सबसे अमीर किसान में से गिनती किया जाएगा।
बिल्कुल सही कहा भद्रा साहब। जिस प्रकार से हम कहते हैं ना कि अंधाधुन पेड़ की कटाई हो रही है, आज पर्यावरण प्रदूषण का और पानी की जो किल्लत है उसी का सबसे बड़ा कारण है। तो उसी प्रकार जिस प्रकार से अंधाधुन वाटर हार्वेस्टिंग अनसाइंटिफिक रीजन से तरीके से हो रहा है, तो इससे क्या ज़मीन का जो जल पानी है वो दूषित होने का खतरा है क्या?
बिल्कुल है। ऐसे सभी लोगों पे बैन करना चाहिए सरकार को जो unscientific way of water conservation करते हैं। इसलिए मैंने आपको पहला रेकी सर्वे क्यों बताया, और ये रेकी सर्वे कोई हमारी बनाई हुई नहीं है। ये रेकी सर्वे आज से पांच हजार साल पहले वरिमिरी ने अपने किताब में लिखा है। अगर वरिमीन की आप किताब देखेंगे पांच हजार साल पहले पानी को कैसे खोजा जाता है, पानी का कैसे आपको पता करना है पानी कहाँ पर है, ये हमारे ग्रंथों में पांच हजार साल पहले लिखा हुआ है। तो आप अगर अपनी संस्कृति में झांक के देखेंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा। और ऐसे सभी लोग जो अनसाइंटिफिक वे ऑफ वर्क कर रहा है, इन सभी लोग को तुरंत बंद करना चाहिए। इन पे बाकायदा केसेस होने चाहिए, क्योंकि वो वाटर को पॉल्यूट कर रहे हैं।
भद्रा साहब, बिल्कुल ऐसा काम बिल्कुल नहीं होना चाहिए जिससे कि जो पीने पानी पीने का पानी है वो दूषित हो जाए और पीने के बाद कोई अस्वस्थ हो जाए, बीमार हो जाए, तो ये नहीं होना चाहिए। तो किसान भाई बहनों, आज आपने झारखंड में, झारखंड की राजधानी रांची में भुंगरू जल परियोजना का जिस प्रकार से संचालन जतिन भद्रा जी कर रहे हैं और इनके सहयोगी कर रहे हैं, इनको हम रांची दूरदर्शन की ओर से आपकी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि इस तरह की परियोजना को ये सफल तरीके से पूरा करें और झारखंड के पूरे 24 जिला तक ले जाएं। जतिन भद्रा जी, आज आप हमारे स्टूडियो में आए और हमारे झारखंड के किसान भाई बहनों को बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ दी। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।
जोहार।